Hello everyone, welcome to AlignBooks. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि AlignBooks सॉफ्टवेयर में सेल्स से रिलेटेड कुछ बेसिक सेटिंग्स कैसे की जाए। तो सेटिंग करने के लिए सिंपली आप कंपनी सेटअप में जाएंगे। कंपनी सेटअप में जाने के बाद सेल सेटअप, सेल सेटअप में सबसे पहला ऑप्शन आएगा कस्टमर लेवल का। कस्टमर लेवल इज लाइक आपके बिजनेस में कस्टमर को कस्टमर कहा जाता है, क्लाइंट कहा जाता है, टेनेंट कहा जाता है। तो आप इसको अपने अकॉर्डिंगली सेट कर लेंगे। लाइक मैंने यहाँ पे इसको क्लाइंट ले लिया, देन सिंपली सेव किया। अब जैसे ही मैं बिलिंग विंडो पे जाऊंगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे क्लाइंट अपडेट हो चुका है। देन उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है लॉजिस्टिक डिटेल्स का। अगर आपका बिजनेस ट्रेडिंग पे है और आप चाहते हैं इनवॉइस के टाइम पर आपसे डिस्पैच की डिटेल्स पूछी जाए तो सिंपली आप यहाँ से इसको इनेबल करेंगे एंड देन सिंपली सेव। तो अब आप यहाँ पे बिलिंग टाइम पर देख पा रहे हैं लॉजिस्टिक डिटेल्स का ऑप्शन ऐड हो चुका है। तो इजीली यहाँ से आप अपनी destination, shipping mode easily mention कर सकते हैं। देन उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है क्रेडिट कंट्रोल का। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी पार्टीज के लेजर में क्रेडिट लिमिट सेट कर दें तो सिंपली आप यहाँ से क्रेडिट कंट्रोल के ऑप्शन को इनेबल करेंगे, देन सिंपली सेव। अब जैसे ही आप किसी पार्टी मास्टर में जाते हैं क्रिएट करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए, तो आपके पास वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा क्रेडिट लिमिट का। लाइक मैं यहाँ पे गया और मैंने इसको स्क्रॉल डाउन किया तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं क्रेडिट लिमिट का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंगली पार्टी में क्रेडिट लिमिट सेट कर देंगे। साथ ही आप डेज भी डिफाइन कर सकते हैं और अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन करना है वो भी मेंशन कर सकते हैं। Then simply save. अब उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है हमारे पास document classification. Document classification basically क्या होता है, जैसे मॉल में होता है कि मॉल में अलग-अलग कैटेगरी के प्रोडक्ट्स को सेल आउट किया जाता है। लाइक गारमेंट्स भी होता है और किचन अप्लायंस भी होता है, होम अप्लायंस भी होता है, अलग-अलग कैटेगरी के प्रोडक्ट्स होते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बिजनेस में अलग-अलग कैटेगरी के प्रोडक्ट हैं और आप कैटेगरी वाइज बिलिंग करना चाहते हैं तो सिंपली आप इसको यहाँ से इनेबल करेंगे। लाइक मैंने इसको इनेबल किया, देन सिंपली सेव। अब जैसे ही मैं अपनी बिलिंग विंडो पे जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास कैटेगरी का ऑप्शन आ जाएगा। लाइक मैंने यहाँ पे कुछ डिफ़ॉल्ट कैटेगरीज क्रिएट करके रखी हुई हैं। अगर आप कैटेगरी क्रिएट करना चाहते हैं तो सिंपली प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे। लाइक मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स ले लिया। एंड अगर आप चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स कैटेगरी स्पेसिफिक किसी एक पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट के लिए सेट हो जाए तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। लाइक मैंने अभी नॉन कर दिया, देन सिंपली सेव। तो आप यहाँ से अपनी कैटेगरी सेट करके अपनी बिलिंग कर सकते हैं। तो ये था हमारी सिंपल सी सेल्स की कुछ basic settings. Thank you so much for watching. Have a nice day.